Hello and welcome to Math Solutions Foundation. इस video का मेन टॉपिक है Compound Interest. तो ये Compound Interest काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है क्योंकि ये क्लास 9th और 10th में commercial mathematics में काफ़ी यूज होता है। तो इसके बारे में इस video में डिस्कशन करेंगे इन डिटेल। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि इस video में कौन-कौन से टॉपिक पर डिस्कशन होगा और क्या हमारा कंटेंट रहेगा इस video का, ठीक है। और इस video में अंत तक देखिएगा यदि आपको Compound Interest अच्छे से समझना है तो। जो हमारे टॉपिक्स रहेंगे वो ये सारे हैं। तो फर्स्ट हमारा टॉपिक है कि definition ऑफ basic terms. तो सबसे पहले हम basic terms के definition समझेंगे, मतलब principal क्या होता है, principal पर जो इंटरेस्ट हम लगाते हैं वो क्या होता है, फिर हम जो रेट लगाते हैं 8%, 10%, 12%, वो क्या होता है, कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ें हम एग्जाम्पल के हेल्प से समझेंगे, है ना। एक एग्जाम्पल लेंगे और उससे समझेंगे तब समझ में आएगा अच्छे से हमें। देखिए, और अमाउंट, अमाउंट क्या होता है, फाइनल जो अमाउंट बन जाता है इंटरेस्ट जोड़ने पर, principal में जब ऐड कर देते हैं हम इंटरेस्ट, तो उसके बारे में समझेंगे। लेकिन इंटरेस्ट कितने तरह का होता है इसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे, जैसे कि what is simple interest, what is compound interest, यही दो तरह का इंटरेस्ट होता है एक्चुअली। और उसके बाद ये समझेंगे कि ठीक है भैया, आप बता दिए कि Simple Interest क्या होता है और Compound Interest क्या होता है, तो इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है, तो इन दोनों में डिफरेंस समझेंगे। और फाइनली जो हमारा मेन फोकस है वो ये है कि how to calculate compound interest, क्योंकि इसी पर बेस्ड आपके एक्सरसाइज में जो क्वेश्चंस होंगे इसी पर बेस्ड होंगे कि कैसे Compound Interest calculate करेंगे विद फार्मूला और विदाउट फार्मूला। ठीक है, इसका एक फार्मूला है, उसके बारे में भी एक video बनाऊंगा मैं। तो कैसे हम कैलकुलेट करते हैं Compound Interest फार्मूला के साथ और विदाउट फार्मूला के साथ। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। मान लीजिए आप बिजनेसमैन हैं और आप चाहते हैं एक कंपनी स्टार्ट करना, तो उसके लिए आपको कुछ इनिशियल अमाउंट चाहिए, कुछ पैसे चाहिए। तो उन पैसों के लिए आप कहाँ जाओगे? आप जा सकते हो फैमिली के पास या फिर फ्रेंड्स के पास जा सकते हो। और यदि इन दोनों लोगों के पास पैसे नहीं होंगे तो कहाँ जाओगे? ऐसी जगह जाओगे जहाँ पर ऑलरेडी पैसा पड़ा हुआ है। तो बैंक के पास पैसा बहुत ज़्यादा होते हैं। तो आप क्या किए, आप गए बैंक के पास, आपने बोला कि मुझे एक कंपनी स्टार्ट करनी है और मुझे इनिशियल अमाउंट 1 लाख चाहिए। तो ये जो 1 लाख है ना, इसी को बोलते हैं principal. This is called principal. तो आपको 1 लाख चाहिए और यही है principal, ठीक है।
तो बैंक ने बोला कि मैं ऐसे थोड़े नहीं दे दूंगा ऐसे ही वन लाख आपको, मुझे चाहिए कुछ इंटरेस्ट। तो बैंक ने बोला कि मुझे चाहिए क्या? इंटरेस्ट। देखिए जो वर्ड आया यहाँ पर इंटरेस्ट, इंटरेस्ट का मतलब क्या होता है? इंटरेस्ट मतलब होता है दिलचस्पी या फायदा। जो बैंक का फायदा है वो तो अपनी बात करेगा ना, बैंक को तो फायदा चाहिए। तो बोला कि मुझे इंटरेस्ट चाहिए। आपने बोला कि ठीक है कितना लोगे? तो बैंक ने बोला कि टेन परसेंट का इंटरेस्ट चाहिए मुझे। Ten percent. What is this ten percent? देखिए टेन परसेंट का मतलब है rate of interest. This is rate of interest, मतलब कि इंटरेस्ट कैलकुलेट करने का जो रेट है वो है टेन परसेंट। तो टेन परसेंट कैलकुलेट करने का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब कि हंड्रेड में टेन रुपीज़ लूंगा। मतलब ये बैंक बोला कि यदि मैं आपको देता हूं हंड्रेड रुपीज़ तो ईच हंड्रेड में मुझे टेन रुपीज़ एज इंटरेस्ट चाहिए, वही टेन परसेंट का इंटरेस्ट चाहिए, मतलब यही हुआ। तो इसका मतलब कि बैंक ने बोला कि यदि मैं आपको अभी पैसे देता हूं एक लाख तो मुझे वन ईयर लेटर, मतलब वन ईयर लेटर आपको मुझे देना पड़ेगा, वन ईयर लेटर ये एक लाख तो देना ही है मुझे, क्योंकि ये मेरा principal है। बैंक ने बोला कि एक लाख तो देना ही है, प्लस इसमें जो इंटरेस्ट आएगा, इंटरेस्ट कितना होगा वो हम कैलकुलेट करेंगे। कहा कि वो इंटरेस्ट हमें ऐड करके देना पड़ेगा। तो ये इंटरेस्ट कैलकुलेट कैसे करेंगे, तो ध्यान समझिएगा। यहाँ पर जो इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा वो इस तरीके से होगा कि जो ten percent rate of interest है हम इसी के साथ कैलकुलेट करेंगे और principal को लेकर के, मतलब कि ten percent of P, ten percent of principal is the interest. Bank ने बोला कि इतना मुझे देना पड़ेगा, मतलब कितना आ गया, देखिए टेन परसेंट ऑफ यदि निकालते हैं हम principal का, मतलब कि एक लाख का, तो हमारा आ जाएगा टेन थाउजेंड रुपीज़। तो ये टेन थाउजेंड को यदि ऐड करेंगे वन लाख में तो टोटल अमाउंट हो जाएगा वन लाख टेन थाउजेंड। तो बैंक को देना पड़ेगा एक साल बाद इंटरेस्ट ऐड करके वन लाख टेन थाउजेंड। लेकिन ये तो एक साल की बात है, एक साल में ना हमेशा वन ईयर में यदि कैलकुलेट करना हो तो ऐसे ही कैलकुलेट करेंगे, ये बहुत सिंपल है। लेकिन बैंक से आपने ये बोला कि मुझे एक साल के लिए लोन नहीं चाहिए, मुझे चाहिए फाइव ईयर्स के लिए या फिर टू ईयर्स के लिए या थ्री ईयर्स के लिए। तो जब भी वन ईयर से आगे बढ़ेगा तो आपका जो ये इंटरेस्ट का जो कॉन्सेप्ट है वो चेंज हो जाएगा। मतलब बैंक बोलेगा कि मैं आपसे Simple Interest में नहीं लूंगा। मतलब बैंक दो तरीके से इंटरेस्ट दे सकता है, एक Simple Interest से और एक को बोलते हैं Compound Interest. एक को बोलते हैं क्या? Compound Interest. तो Compound Interest के बारे में समझना है और Simple Interest के बारे में समझना है कि दोनों में क्या डिफरेंस है ये भी समझना है। तो चलिए हम एक इसी एग्जाम्पल से समझते हैं कैलकुलेट करते हुए, क्योंकि हमें ये भी सीखना है कि Compound Interest को कैलकुलेट कैसे करते हैं। ठीक है, तो चलिए अब यहाँ पर हम कैलकुलेट करेंगे Simple Interest और Compound Interest side by side. तो कैलकुलेट करेंगे for the first year, for the second year and for the third year, दोनों का कैलकुलेट करेंगे साथ साथ। तो आपको समझ में आएगा कि फर्स्ट ईयर के लिए जो अमाउंट निकलेगा या जो इंटरेस्ट निकलेगा Simple Interest में और Compound Interest में, क्या दोनों में सेम रहेगा या अलग आएगा। और वैसे ही सेकेंड ईयर के लिए देखेंगे कि सेकेंड ईयर में जो अमाउंट आ रहा है और Compound Interest में जो अमाउंट आ रहा है, या दोनों का जो Simple Interest Compound Interest second year के लिए क्या सेम है या अलग-अलग है। और वैसे ही थर्ड ईयर के लिए चेक करेंगे। फिर हम एक ग्राफ ड्रा करेंगे और देखेंगे कि किसमें ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा है। ठीक है, चलिए for the first year Simple Interest निकालने के लिए हमें यहाँ लेना पड़ेगा पी वन। पी वन क्या होता है? P one is the principal for the first year. तो principal क्या होगा? एक लाख। यहाँ भी principal क्या होगा? उतना ही होगा, तो यहाँ भी ले लेते हैं। यहाँ भी principal पी वन होगा कितना? One lakh. Rate of interest दोनों में सेम है, तो rate of interest यहाँ पर होगा टेन परसेंट और यहाँ भी rate of interest कितना होगा? टेन परसेंट। तो यहाँ पे आर वन आर टू करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये तो टेन परसेंट फिक्स रहेगा। टाइम यहाँ पर देखिए फॉर द फर्स्ट ईयर निकाल रहे हैं तो वन ईयर के लिए होता है ना, फर्स्ट ईयर मतलब क्या? वन ईयर। तो टाइम हो गया यहाँ पर वन ईयर, यहाँ भी हो गया टाइम वन ईयर। अब समझिएगा ध्यान से, यहाँ पर निकालेंगे Simple Interest. तो Simple Interest निकालेंगे तो फार्मूला एक होता है P into R into T upon hundred, या आप जानते होंगे Simple Interest का फार्मूला। तो इस फार्मूले को ध्यान से समझेंगे तो वन ईयर के लिए यदि टाइम वन ले लें तो एक्चुअली ये टाइम को एलिमिनेट कर सकते हैं, क्योंकि वन ईयर के लिए तो टी वन होगा तो फिर कोई इसमें अंतर नहीं पड़ेगा। मतलब कि P into R upon hundred, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब तो यही हुआ ना कि टेन परसेंट, टेन परसेंट क्या है? आर है, टेन परसेंट ऑफ पी, इसका मतलब भी तो यही है। तो हम क्यों ना ऐसे कैलकुलेट करें। तो मैं दोनों में, दोनों में मतलब Simple Interest में और Compound Interest में दोनों में इस तरीके से कैलकुलेट करना चाहता हूँ ताकि आपको क्लैरिटी रहे कि हाँ क्या हो रहा है। हम लोग मतलब विदाउट फार्मूला यहाँ समझ रहे हैं, ठीक है, और विदाउट फार्मूला ही समझेंगे, उसके बाद से जब हमारे एक्सरसाइजेज आएंगे तो वहाँ पर हम, अ, विद फार्मूला समझ लेंगे। ओके, तो सबसे पहले हम यहाँ कैलकुलेट करेंगे Simple Interest. तो यहाँ लिखते हैं Simple Interest क्या आएगा। तो Simple Interest is equal to for the one year is S I one ले लेते हैं। यहाँ पर समझिएगा टेन परसेंट ऑफ वन लाख, यही करना होगा। तो टेन परसेंट ऑफ वन लाख क्या होगा? ये होगा आपका टेन थाउजेंड। आसान है, कैलकुलेट कर लेंगे आप, ten upon hundred multiplied by one lakh तो हो जाएगा टेन थाउजेंड। यहाँ पर देखिए, अब यहाँ लिखेंगे हम Compound Interest. Compound Interest one year के लिए एकदम ऐसे ही निकलेगा जैसे हम Simple Interest निकाल रहे हैं। मतलब कि इसमें भी हम करेंगे टेन परसेंट ऑफ वन लाख। वन लाख क्या है? Principal. तो यहाँ principal को ध्यान देना है, यहाँ पर भी वन लाख है और यहाँ पर भी वन लाख है।
principal पर ध्यान देने की बात क्यों कर रहा हूं, क्योंकि यही चेंज होगा सेकेंड ईयर में। तो देखिए यहां पर जो Compound Interest निकलेगा, Compound Interest भी उतना ही निकलेगा जितना कि Simple Interest आया था, मतलब कि ten percent of one lakh is ten thousand. ठीक है, अब हमें निकालना है इसके बाद अमाउंट। अमाउंट क्या होता है? अमाउंट होता है जो ईयर के एंड में, माने एक ईयर के एंड में जो बैंक को देना होगा उस बिजनेसमैन को, उसको बोलते हैं अमाउंट। अमाउंट मतलब होता है principal, मतलब P one plus S I one, माने simple interest for the first year. तो पी वन मतलब कि principal for the first year और एस आई वन मतलब कि simple interest of the first year, दोनों को ऐड करेंगे तो मिल जाएगा अमाउंट। तो ये amount for the first year है, तो अमाउंट वन कर लेते हैं। कितना आएगा? पी वन है आपका वन लाख, वन लाख में ऐड कर देंगे टेन थाउजेंड, फाइनली आपका जो अमाउंट आ जाएगा वो होगा वन लाख टेन थाउजेंड। ठीक है, यहाँ पर अमाउंट जो होगा ये भी ठीक वैसे ही निकलेगा, मतलब पी वन में ऐड करेंगे compound interest C I one, यहाँ भी वन ले लेते हैं क्योंकि वन ईयर के लिए निकाल रहे हैं, तो ऐड करेंगे तो सेम अमाउंट आएगा, इतना ही जितना यहाँ पर आया। तो पी वन आपका देखिए वन लाख है, one lakh plus compound interest यहाँ पर आया टेन थाउजेंड, तो मिल गया आपको वन लाख टेन थाउजेंड। देखिए जो बैंक को पे करना पड़ेगा तो वन लाख टेन थाउजेंड पे करना पड़ेगा Simple Interest के अनुसार भी, लेकिन बैंक चार्ज कर रही है Compound Interest के अनुसार, तो आपको पे करना पड़ेगा वन लाख टेन थाउजेंड, जो कि वन ईयर के लिए दोनों सेम है। तो Simple Interest वन ईयर के लिए सेम होता है। आप सेकेंड ईयर के लिए निकालेंगे ना तो उसमें डिफरेंस आएगा। Simple Interest और compound interest for the second year आप कैलकुलेट करेंगे तो सेकेंड ईयर में principal जो होगा Simple Interest के केस में वन लाख ही रहेगा, लेकिन Compound Interest के केस में जो principal लेंगे वो हो जाएगा वन लाख टेन थाउजेंड, इतना लेंगे। यही डिफरेंस है, यही मेन डिफरेंस है Simple Interest और Compound Interest का, मतलब सेकेंड ईयर से डिफरेंस आने लगता है। तो यहाँ पर जो पी टू होगा फॉर द Simple Interest वो वन लाख ही रहेगा, इसमें कोई चेंज नहीं होने वाला। और जो रेट है वो तो टेन परसेंट फिक्स है दोनों में, और टाइम भी सेम है वन ईयर। अब यहाँ लिख लेते हैं, देखिए P two principal for this second year will be this one lakh one, one lakh ten thousand इसके केस में था वन लाख केवल, यहाँ पर चेंज हुआ है और यही मेन चेंज है Compound Interest के केस में। यहाँ पर जो रेट होगा वो टेन परसेंट और टाइम टाइम वन ईयर। अब समझना है दोनों के केस में Simple Interest अब क्या आएगा सेकेंड ईयर के लिए, तो एस आई टू, जो एस आई टू आएगा वो निकालेंगे टेन परसेंट ऑफ वन लाख। तो टेन परसेंट ऑफ वन लाख वही आएगा जो हमने फर्स्ट ईयर में निकाला था। देखिए टेन परसेंट ऑफ वन लाख मतलब टेन थाउजेंड आएगा, तो इसका हो जाएगा टेन थाउजेंड। लेकिन यहाँ पर कुछ अलग आएगा, compound interest for the second year, compound interest for the second year will be ten percent of P two, और ये कितना है वन लाख टेन थाउजेंड। तो वन लाख टेन थाउजेंड का जो टेन परसेंट निकालेंगे तो ये मिलेगा आपको वन इलेवन थाउजेंड, ठीक है, इलेवन थाउजेंड मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर टेन थाउजेंड ही रहा, माने कि जो Simple Interest है वो टेन थाउजेंड ही रहा, जो कि पिछले साल मतलब कि one year earlier first year के लिए टेन थाउजेंड ही था Simple Interest, और यहाँ पर Simple Interest उतना ही है, लेकिन Compound Interest बढ़ चुका है, वन थाउजेंड बढ़ा है, है कि नहीं, तो इलेवन थाउजेंड हो गया है ये। तो यही डिफरेंस है इन दोनों में। अब यदि आगे थोड़ा सा बढ़ेंगे तो इसमें निकालेंगे अमाउंट, तो ए टू कितना आएगा, अमाउंट उतना ही आएगा जितना फर्स्ट ईयर में आया था, मतलब P two plus S I two करेंगे और दोनों में मिला करके इतना ही आएगा, तो इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। तो वही लिखेंगे one lakh plus S I two, और एस आई टू कितना है इसको यहीं पे लिख लेते हैं, यहीं पे ऐड कर लेते हैं। तो ये एस आई टू आपका आ गया टेन थाउजेंड, दोनों मिलाकर होगा वन लाख टेन थाउजेंड। तो सेकेंड ईयर के लिए, केवल सेकेंड ईयर के लिए आपका one lakh ten thousand amount होगा, और यहाँ पर अमाउंट कितना होगा, और ये जो अमाउंट निकल रहा है ये क्या बताता है, अमाउंट बताता है कि बैंक को कितना पे करना पड़ेगा सेकेंड ईयर। तो सेकेंड ईयर में देखिए बैंक को यहाँ पर पे करेगा वो, क्योंकि वो बैंक जो है Compound Interest से कैलकुलेट करता है। तो compound interest for the second year will increase in comparison with first in simple interest. Okay, तो ए टू यहाँ पर जो आएगा वो आएगा आपका P two plus P two plus compound interest two, मतलब कि आ जाएगा one lakh ten thousand, one lakh ten thousand P two है, इसमें ऐड करेंगे eleven thousand plus eleven thousand, तो जानते कितना आएगा ये आपका, ये हो जाएगा वन और ये हो जाएगा टू, फिर वन और ये हो जाएगा जीरो जीरो, मतलब कि वन लाख ट्वेंटी वन थाउजेंड। ठीक है, अमाउंट बिल्कुल बदल चुका है, one lakh twenty one thousand हो चुका है।
अब थर्ड ईयर के लिए ये बढ़ता ही जाएगा। तो यहाँ पर हमने कैलकुलेट किया फॉर द थर्ड ईयर, तो देखिए यहाँ पर principal पी थ्री जो आया वो वन लाख ही लेंगे बिल्कुल Simple Interest में, और rate of interest ten percent और टाइम वन ईयर, और Simple Interest निकालेंगे यदि थर्ड ईयर का तो हमारा आ जाएगा ten percent of one lakh. Okay, तो टेन परसेंट ऑफ वन लाख निकालेंगे टेन थाउजेंड ही आएगा। तो देखिए यहाँ पर भी चेंज नहीं हुआ, मतलब simple interest for the third year ten thousand ही है, और यहाँ देखिए simple interest for the second year ten thousand ही है, फिर simple interest for the first year ten thousand ही है, कोई चेंज नहीं हो रहा है यहाँ पर। और वही हम निकालेंगे Compound Interest में। देखिए यहाँ पर Compound Interest के केस में क्या होगा, आप यदि यहाँ देखेंगे थर्ड ईयर में तो देखिए पी थ्री होगा one lakh twenty one thousand, मतलब कि principal for the third year इतना ही होगा, जितना अमाउंट होता है सेकेंड ईयर में वही वाला अमाउंट हम ले लेते हैं principal के रूप में फॉर द थर्ड ईयर। तो यहाँ पे हो गया principal, तो ये one lakh twenty one thousand हुआ। रेट सेम है टेन परसेंट टेन परसेंट यहाँ भी था, time one year one year. चलिए C I three compound interest निकालेंगे तो टेन परसेंट ऑफ इतना करेंगे और इतना करेंगे तो यहाँ पर आएगा ट्वेल्व थाउजेंड वन हंड्रेड। तो देखिए ये इंटरेस्ट बढ़ गया है, किससे बढ़ा है, तो फर्स्ट ईयर में जो आया था, फर्स्ट ईयर में जो आया था वो देखिए क्या आया था, फर्स्ट ईयर में जो Compound Interest आया था वो आया था टेन थाउजेंड, जो कि इक्वल था इसके, दोनों सेम थे। बट जैसे जैसे आगे बढ़े Compound Interest जो आया सेकेंड ईयर का वो इलेवन हंड्रेड आ गया, मतलब कि इस टेन थाउजेंड से, सॉरी इलेवन थाउजेंड आ गया, टेन थाउजेंड से वन थाउजेंड ज़्यादा है। इसके बाद थर्ड ईयर में देखिए ट्वेल्व थाउजेंड वन हंड्रेड है, मतलब ये टेन थाउजेंड से टू थाउजेंड वन हंड्रेड ज़्यादा है। तो जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं वैसे वैसे Compound Interest बढ़ता जा रहा है। तो Compound Interest बैंक के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि वो, जो, जो उसका एवरी ईयर का जो Compound Interest निकलेगा वो बढ़ता जाएगा हर साल। तो ट्वेल्व थाउजेंड वन हंड्रेड पे करना पड़ेगा उस बिजनेसमैन को थर्ड ईयर में। किसको पे करना पड़ेगा, बैंक को, मतलब इतना इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। तो ये दो, दोनों मिलाएंगे तो जो कि देखिए अमाउंट कितना आया, अमाउंट आ गया, दोनों को ऐड कर देंगे यहाँ पर इंटरेस्ट, तो आ जाएगा fourteen one lakh forty two thousand. तो one lakh forty two thousand rupees total three years में इतना पे करना पड़ेगा। कितना, एक बात यहाँ ध्यान देना आप कि थर्ड ईयर में जो ये अमाउंट आया, amount for the third year, ये one lakh forty two thousand आया। ये बता रहा है कि तीन साल में, टोटल थ्री इयर्स में, ठीक है, यहाँ पर थर्ड ईयर का निकाले हैं, बट थ्री इयर्स में टोटल अमाउंट जो आप पे करेंगे, जो पे करेगा वो बिजनेसमैन, वो करेगा इतना, माने कि वन लाख फोर्टी टू थाउजेंड। मतलब तीन साल के लिए उसने यदि लोन लिया है थ्री इयर्स के लिए, तो उसे पे करना पड़ेगा इतना amount, one lakh forty two thousand.
तो Simple Interest से तो कैलकुलेट होता ही नहीं है, इसीलिए Simple Interest से वो लोन पे नहीं करेगा, नहीं तो उसके लिए आसान पड़ता। तो अब यहाँ पर डिफरेंस दोनों में समझ गए होंगे कि कम, Simple Interest Compound Interest में डिफरेंस क्या आ रहा है, कहाँ से पैदा हो रहा है। देखिए Simple Interest और Compound Interest दोनों की वैल्यू सेम है for the first year. First year के लिए दोनों का वैल्यू क्या है, सेम है। तो हम पढ़ रहे हैं यहाँ डिफरेंस, ठीक है। लेकिन जब सेकेंड ईयर आया, सेकेंड ईयर में जो आया आपका Simple Interest वो आया टेन थाउजेंड ही, जितना फर्स्ट ईयर में आया था, लेकिन Compound Interest इलेवन थाउजेंड हो गया, वन थाउजेंड बढ़ चुका है। वैसे ही थर्ड ईयर में क्या हुआ, फिर से इंक्रीज हुआ। और यदि आप बात करेंगे principal की, देखिए principal डिफरेंस क्या आ रहा है, principal पी वन के लिए दोनों सेम है, but principal for the second year यहाँ पर देखिए पी टू भी सेम है, बट पी टू यहाँ पर Compound Interest में चेंज हो चुका है, क्योंकि जो पी टू लेते हैं वो हम अमाउंट लेते हैं, जितना अमाउंट बनता है फर्स्ट ईयर में उसी को ले लेते हैं। फिर थर्ड ईयर में जो principal है वो तो यहाँ पर Simple Interest में सेम है, लेकिन यहाँ पर principal में देखिए यहाँ पर ये जो अमाउंट बना सेकेंड ईयर में उसको लेते हैं एज ए principal. अब थोड़ा समझते हैं ग्राफ से रिप्रेजेंट करके कि किसका ग्राफ ऊपर जा रहा है और किसका नीचे जा रहा है। ओके, यदि हम ग्राफ पर रिप्रेजेंट करते हैं इंटरेस्ट को, Compound Interest और Simple Interest को, तो यहाँ पर देखिए ये जो, जो येलो लाइन जा रही है ये Compound Interest की लाइन है, और ये जो और this line is for Simple Interest. तो आप देख रहे हो कि Compound Interest बढ़ता ही जा रहा है, मतलब इन दोनों में डिफरेंस ईयर आफ्टर ईयर बढ़ता जा रहा है। देखिए फर्स्ट ईयर में दोनों पाए थे टेन थाउजेंड, मतलब फर्स्ट ईयर में जो टेन थाउजेंड था interest, Simple Interest Compound Interest. अब जैसे ही सेकेंड ईयर हुआ यहाँ पर गैप बढ़ गया, फिर यहाँ देखिए गैप इतना बढ़ा। ऐसे ही फोर्थ ईयर के लिए, फिफ्थ ईयर के लिए, सिक्स ईयर के लिए निकालेंगे तो गैप ऐसे बढ़ता जाएगा, ये सीधा जाएगा और ये ऐसे जाएगा और गैप ऐसे इंक्रीज होता जाएगा। तो ये बता रहा है कि कंपाउंडिंग एक बहुत अच्छा डिवाइस है जिससे आप पैसा बना सकते हैं, है ना। यदि आप बैंक में आज जमा करते हैं वन लाख रुपीज़ और आप उसमें छोड़ देते हैं with the interest of ten percent, तो समझ लीजिए कि आप over forty years you will have in your account over one crore, माने एक करोड़ बन जाएगा चालीस साल में। तो this compound, Compound Interest जो है बहुत ही एक अच्छा डिवाइस है उन लोगों के लिए जिनके पास पैसा है, जो बैंक में जमा करके या कहीं पर इन्वेस्ट करके उसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं। ओके, तो मुझे लगता है कि आपको Compound Interest का जो कॉन्सेप्ट है वो समझ में आ गया होगा। यदि आपको ये समझ में आ गया तो आप लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं, इस video को जितना चाहे उतना फैला सकते हैं, क्योंकि सभी लोग यदि जानेंगे Compound Interest के बारे में तो अच्छा ही रहेगा। ओके, तो thank you so much for watching, bye.